हेलो दोस्तों, आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ ऑटोमेटिक रोटी chapati making machine. तो दोस्तों, ये conveyor type मॉडल अपना रोटी बनाने का है। इसको कैसे यूज करना है, कैसे इसको चलाना है, वो सारी जानकारी हम आज इस वीडियो में आपको दिखाएंगे और समझाएंगे। सबसे पहले ये टूल बॉक्स का हमने ओपन किया है। इसके अंदर से हमने ये जो बाहर निकाला है, ये है टूल बॉक्स। एसएस का ट्रे है जो आगे लगा जाएगा और प्रेसिंग मशीन के ऊपर जो लगेगा ये उसका पार्ट है। ये है लाइटर, ये है अलग-अलग प्लेट जो chapati का थिकनेस सेट करने के लिए, तो ये ग्रीस है और इसके अंदर छोटे मोटे अलग-अलग सभी प्रकार के आपको टूल्स दिए गए हैं जो अलग-अलग जगह पे आप यूज कर सकते हो। और ये है ग्रीस करने के लिए गन। तो, तो दोस्तों, सबसे पहले हम मोटर ऑन करके मशीन के प्लेट के बीच में जगह कर देंगे और मोटर बंद करके साइड में दिए गए हुए दोनों साइड के बॉक्स के हम रोटी का थिकनेस सेट कर सकते हैं। तो अभी ये हमने एक नंबर का प्लेट जो लगा था उसको निकाल के हम यहाँ पे दो नंबर का प्लेट लगा रहे हैं और जो प्लेन वाला पार्ट है वो ऊपर की ओर रहेगा। तो दोनों साइड सेम प्लेट नंबर लगाना है। दो नंबर लगाओ तो दोनों साइड दो नंबर ही लगाना है ताकि एकदम रोटी प्रॉपर निकले। और आगे की ओर दोनों बोल्ट ओपन करके ये वाला पार्ट आपको ऐसे लगाना है। ये वाला पार्ट आपको ऐसे लगाना है जो नीचे बेल्ट है उसको टच ना हो उतना ऊपर रखना है और फिर दोनों साइड के बोल्ट टाइट कर देना है। उसके बाद प्रेसिंग मशीन में हमें हीटर ऑन करना है और जो दोनों दिखाई दे रहे हैं, ये ऊपर वाला मीटर और नीचे वाला मीटर, दोनों हीटर के टेम्परेचर के मीटर हैं। सेट के बटन दबाए तो आपको पता चल जाएगा कितने पे सेट है। अब ये दोनों 230 पे सेट है। अगर टेम्परेचर को आपको प्लस माइनस करना है तो इसका हम सेट बटन दबा के एरो के से अप डाउन कर सकते हैं। जितना चाहिए उतना हमें रखना है। अगर रोटी चिपक रही है तो आपको टेम्परेचर बढ़ाना है और जो रोटी टूट रही है तो टेम्परेचर को डाउन करना है। इस तरह से आप टेम्परेचर को प्लस माइनस जैसा चाहिए वो आप कर सकते हैं। तो दोस्तों तब तक वेट करना है जब तक जितना हमें टेम्परेचर सेट किया है वहां तक टेम्परेचर ना आ जाए। उसके बाद दोस्तों ये रेगुलेटर है ऑन ऑफ का, जो एकदम पीछे की ओर रखा होता है, ट्रांसपोर्ट में डैमेज ना हो इसलिए। उसको आप देख सकते हो वीडियो में दोनों ऊपर नीचे का दोनों का बोल्ट ओपन करके पूरा प्रेस करके पूरा बाहर निकाल देना है, ताकि आपको उसको यूज करने में आसानी रहे और आगे का पूरा डोर आप ओपन कर सको। इस तरह से आप देख सकते हो पूरा आगे की ओर सरका देना है। ये है ग्रीस का गन। अभी हम इसको पूरा खींच के बाहर स्प्रिंग को लॉक कर देना है। उसके बाद ओपन करके आपको ग्रीस के गन के अंदर ग्रीस को ऐड कर देना है। पूरा आपको इसमें ग्रीस ऐड कर देना है। उसके बाद वापस गन को अच्छी तरह से लॉक कर देना है, टाइट कर देना है। फिर जो स्प्रिंग का लॉक है उसको निकाल देना है। फिर आगे की ओर ये नोजल लगा देना है और जितने भी इसमें आपको पेडिशन दिए गए हैं सभी पेडिशन पे आपको ग्रीस करना है। टोटल इसमें 12 पेडिशन है, तो 12 जगह पे आपको हर 3 दिन के अंदर ग्रीस करना है। ग्रीस इतना करना है, हल्का सा ग्रीस जैसे आप वीडियो में देख सको उतना बाहर आ जाए, उतना ग्रीस आपको सभी पेडिशन के अंदर, सभी बेरिंग के अंदर कर देना है। 12 के 12 पेडिशन में आपको हर 3 दिन के बाद ग्रीस करना है। और दोस्तों ये चेन है, इसमें जहां जहां भी आपको चेन दिखाई दे रही है सभी जगह पे इस तरह से आपको ग्रीस कर देना है। अब CONVEYOR बेल्ट ऑन करना है और ये देख रहे हो आपको हीटिंग टेम्परेचर वहां पे शो करेगा। CONVEYOR बेल्ट ऑन करने के बाद हम सभी बर्नर को जलाएंगे। तो हम ये पहले ऊपर वाला बर्नर को जला दिया है, उसके बाद हम नीचे वाला दो, दो नंबर का बर्नर है उसको जलाएंगे। इस तरह से सभी बर्नर को आपको जला देना है। सभी बर्नर एक बार कंप्लीट जल जाए उसके बाद आपको कम ज़्यादा कितना रखना है वो मैं आपको समझा देता हूँ। ये तीनों के तीनों नीचे वाले भी बर्नर हमने सभी बर्नर जल जाने के बाद तो सबसे ऊपर है फर्स्ट वाला बर्नर, उसको कम रखना है। उसके बाद जो मिडल में दिया गया 2 नंबर का बर्नर है उसको भी कम रखना है और जो नीचे दिए गए हुए तीनों बर्नर को हल्का फास्ट रखना है। इस तरह से हमें बर्नर को सेट करना है। सेट हो जाने के बाद टेम्परेचर 160 आ जाए, फिर प्रेसिंग मशीन को चालू करके रोटी का बोल बना के ऊपर रखना स्टार्ट कर देना है। प्रेसिंग मशीन में जब बॉल रखने वाला पार्ट ऊपर आए तभी बॉल रखना है। अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि आपको ऐसे ही फूड प्रोसेसिंग मशीनरी के सारे वीडियो मिलते रहेंगे। इस मशीन को चलाना एकदम आसान है। इस मशीन को कोई भी चला सकता है। जैसे जैसे मैंने बोला वैसे वैसे आपको इस मशीन को सेटअप करके मशीन को चलाना है। एकदम आसानी से कोई भी इसको चला सकता है। तो देखिए दोस्तों, मशीन में से एकदम कंप्लीट फुल्का रोटी बन के बाहर आई है। इस मशीन में से सभी रोटी आपको फुल के कंप्लीट बाहर मिलेगी। आपको जैसी रोटी चाहिए उस तरह से आपको बर्नर को सेटअप करना है। अगर थोड़ी आपको रोटी कच्ची लग रही है तो ऊपर वाला बर्नर को हल्का फास्ट करना है। अगर रोटी जल रही है तो नीचे वाला बर्नर को तो और ऊपर वाला बर्नर को थोड़ा थोड़ा कम करना है। इस तरह से हमें मशीन को चलाना है। तो आप डिस्प्ले में देख सकते हो वहाँ पे टेम्परेचर कितना है। अगर टेम्परेचर ज़्यादा हो गया है तो बीच वाला बर्नर को बंद कर देना है ताकि टेम्परेचर ज़्यादा बढ़े नहीं। टेम्परेचर करीबन 160 से लेकर 200 तक रहेगा तो एकदम बढ़िया कंप्लीट रोटी मिलेगी आपको। आप देख सकते हो प्रेसिंग मशीन में कैसे रोटी प्रेस होके बेल्ट के ऊपर गिर रही है, ये पूरा आप एकदम कंप्लीट देख सकते हो। मशीन की कैपेसिटी के बारे में हम बात करें तो एक घंटे में हमें हजार रोटी कंप्लीट बना के ये मशीन हमें देती है। अब दोस्तों मैं आपको मशीन के CONVEYOR बेल्ट का इनर व्यू दिखाऊंगा। मशीन के अंदर कैसे चक्कर है, कैसे अंदर चेन लगा हुआ है, कैसे वो वर्क करती है, कैसे रोटी CONVEYOR बेल्ट पे आगे जाते कैसे फूलती है, वो सब आप देख सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से पूरा CONVEYOR बेल्ट का सिस्टम है, कैसे वर्क करता है, आपको पूरा हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू दोस्तों।